हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ साउथ की फेमस रेसिपी चना दाल बड़ा। तो यहाँ पर मैंने चने दाल चार पाँच घंटा पहले भिगो के रख दिया था, तो ये अच्छे से फूल गई है। अब एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें ये सब ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको दरबरा हमें पीसना है। तो यहाँ पर मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, दो हरी मिर्च और थोड़े से लहसुन की कलियाँ ली हैं और एक चम्मच जीरा डालकर इसको मैंने पीस लिया है। अब यहाँ पर मैंने दो चम्मच दही डाल रही हूँ, एक चम्मच बेसन डाल रही हूँ। इससे हमारा जो चना दाल का बड़ा है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और इसमें थोड़े मसाले हमें ऐड करने हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर लिया है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़े से कटे हुए प्याज ली है और हरी धनिया डालकर इसको मिला लेंगे अच्छे से। चना दाल साबुत निकाल ली थी, उसे मैं सूट करना भूल गई थी। आप फूली हुई दो चम्मच चना दाल निकाल के रख लें, फिर उसके बाद पीसें। इससे जो हमारे बड़े बनेंगे देखने में भी बहुत ही अच्छे लगेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे। और यहाँ एक चम्मच तेल डाल दिया है, जिससे इसमें बाद में ज़्यादा तेल सोख नहीं करेगा। तो इसको हाथों से गोल करके एक टिक्की का शेप दे देंगे और इसी तरीके से सारे बड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। ये बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो यहाँ पर हमारे सारे बड़े तैयार हो गए हैं। अब मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ। तो यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल पहले से डाल के गरम कर रखा है। और यहाँ चेक कर लेते हैं, हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया। अब इसमें मैं बड़े अपने डाल देंगे और गैस को मीडियम कर देंगे। पर गैस को मैंने मीडियम कर दिया है और अपने बड़े डाल देंगे और इसको दोनों तरफ से उलट पलट के अच्छे से फ्राई करेंगे। आप कभी भी बना सकते हैं चाय के साथ नाश्ते में, ये बहुत ही अच्छा लगता है, सभी को पसंद आता है। हर अक्सर तो ये हर घर में बनता ही बनता है। अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो ज़रूर ट्राई करिएगा। अब ये बड़ा हमारा अच्छे से फ्राई हो गए हैं, एकदम क्रिस्पी बने हैं। अब मैं इसको निकाल लेते हैं और इसमें तेल बिल्कुल भी नहीं सूखा है। इसको एक प्लेट में रख लेंगे। इसी तरीके से मैं सारे बड़े इसमें डालकर फ्राई कर लूँगी। अब जो हमारे बाकी के बचे हुए बड़े हैं वो भी डाल देते हैं। अब जब तक ये हमारे बड़े तैयार हो रहे हैं तब तक हम इस बड़े के लिए एक चटनी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने हरी धनिया लिया है और यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा है, के दाने डाल रही हूँ, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ है, एक चम्मच नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। यहाँ पर एक चम्मच जीरा डाला है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सादा नमक लिया है, थोड़े से काले नमक लिए हैं, डाल दिया है। अब इसको पीस लेंगे। ये हमारी हरी चटनी तैयार हो गई है। अब इसको एक कटोरी में निकाल लेते हैं। अब देखते हैं हमारे बड़े भी तैयार हो गए हैं, अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसे भी निकाल रही हूँ। देखिए हमारा बड़ा बन के तैयार है। हमारी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा।